आपने चैनल के वीडिए अज हमारे साथ चुहान जी है जो की कंपनी का संचालन करते हैं तो सवागत है आपका हमारे चैनल पर और यह कौन सी मसीन है इसके बारेमें आप पताएगे जी सर सबसे पहले मैं अपना परिक्षेतिमा चाहूंगा मेरा नाम पीवच चौहान है और ह यह हमारी कंपनी है किसान एकरों हरीदवर में तो अकार जी सबसे बहुत बहुत स्वागत है और आप के माधियम से जो किसान भाई हमें देख रहे हैं उन सभी दो जैसे किसान भाईयों के लिए तरह तरह की उच्छ वालिटी की एक्रिकुप्रेंट्ट लेकर आते रहते हैं आज उसी क्रम में हम किसान बाइयों के लिए लेकर रहे हैं पावर स्प्रेयर, यह है नैपसेक पावर स्प्रेयर जो की कमर पे टांगने वाली पावर स्प्रेयर मशीन है, भारत में बिखने वाली सबसे बढ़ा पावर स्प्रेयर मशीन है, यह मैं दावा नहीं, यह मैं गरं सबसे पहले हम इंजन की बात करते हैं इस सेग्मेंट में आने वाला सबसे हैवी सबसे पावरफुल और सबसे मजबूत इंजन यह है यह है फोर स्टोक इंजन डेड़ एच्पी का 36 सीशी का इंजन है होंडा इस सेग्मेंट में आने वाला सबसे बहतरी निजन है इसमें अगर मैं आपको बात बताओं सिंगल किक में हमारा इंजन स्टार्ट होता है अलगा कि अंडर यहां और यह मांदे चोक है इंजन ऑोल डलता है बीस डिब्लव चालिस वो तको शाड़े साड़े प्रवाब इसकी जो वाटर के पैसिटी है पचीस लिटर की वाटर के पैसिटी आती है वर्जिन प्लास्टिक के बॉड़ी हाँ आप देख सकते हैं कितनी मजबूत इतनी शानदार यह मशीन है अब देखरें हम इसको काफी तेजी सिमिक के समारी कोई भी दिक्कत इसमें दर्द होता है लेकिन इस पे कुछ नहीं होता है यह तो इसके बाद सर आप इसका डखकन उठागे देखो हाथ में कितना पारी है यह तकन काफी वजन है अब जो लगता है कम से काम यह 600-700 ग्राम का इससे के आपके पंप भी खराब नहीं होंगे कभी डब जाबने के साथ हम देते हैं और इसके पा viens के अपर जयांके है। पहां सकते हैं जो पीछी से पेहनता है इसके अलावा अगर माँ बात करों इस में वाइब्रेसी बहुत कम Awesome. अजब किसान भाई क्वा ज़ना करते हैं में फॐन बहुत कम है उसका Совी सरै ना 발 Loki तो यहां पर हमने रबर के गुटके दे रखे हैं इसमें चार गुटके हैं जो इंजन का वाइब्रेशन है वह इसी में रह जाता है किसान की कमर तक कुछ भी नहीं पहुंचता ठीक है सर इसके अलावा पीछे में आपको दिखाना चाहूंगा कितनी शांदार हमने यहां पर पर बैडिंग है बहुत ही मजबूत गद्देदार हमने इसमें जो है बेल्ट दे रखी है किसान को ऐसा लगेगा जैसे स्कूल बैग लेके चलना है किसान भाई है इसमें इतनी शांदार चीज देती है जो किसान भाई देखके ही बहुत ज्यादा कुछ आजातने हैं जब ह बहुत दिक्कत होती है हमने अपनी मशीन में ड्रेन कैप दे दिया है अगर किसान भाई मशीन को दोना चाहते हैं अंदर पानी मारें और यहां पर ड्रेन कैप है इसको हलका साथ ढ़ना करना है और यह पानी निकलना शुरू जाएगा यह देख सकते हैं इसके आपको फाइ पाइप मिलता है यह एक मिंटर का जो इसमें लगा के चलता है इसके अलावा इसके जाती है त्री लांस नौजल आती है जो कि हम भी चला के भी दिखाएंगे और आपको एक हाई प्रेशर गन मिलती है जो आपका 35 फिट तक का स्प्रेप बहुत असानी से गर देती है और इ किक है कि द्वा कर दोनिमार करें अब बूरै शांदार पार ईसको और जाहर कितना शांडार तरिकर बहुट्छ 손ड़ा पार्ली जाती है किसरे इतना ब्रेशर के ते guys स्प्रेय है स इस में चल्दार जविए है इतना वर्त करें उत् Hamburg इसके बाद यहां पर यह इंजन केल बटन है कि इसको दबा कि आप इंजन बन कर सकते हैं तो सरसर हम ने देखा बहुत ही शांदार है अगर आप मजबूती से नहीं पकड़ेंगे तो हो सकता है अगर आप पहली बाद चला रहें तो दुहां से चलाएं सर अब इसकी और क्या चीजी हमें बताई है यह अब यह पीछे भाई यह देखिए यह देखिए यह काफी कंफुरेटेबल है जैसे कि इस प्रेमसीन में करके कार हो यह देखिए कितना कंफुरेब है इसको आप लिए किसान बहुत को यह मशीन है कमरें पर टांके चलानी है तो 25 किलों का क्योंकि इस पर पानी का पर दसके लिए तो ना हो इसके लिए हमने पीछे बहुत ही शांदार यह पर पैडिंगी है कि किसान को दिक्कत बिलकुल आए बिलकुल ऐसा लगे जैसे उसने पैरशूट पहन आराम से इसको लेकर स्परे कर सकते हैं इस इंजन की एक साल की अब गारंटी देते हैं तो सब की एक साल की घर पर ही आपको बदलके दिया जाएगा जो कहा यह सब से अच्छी जी मिशे लगी मैंने अभी तक कही नहीं ऐसा देखा हुआ है की बाटी की लिए पांच साल की गरंटी लिया तो एसा हो रहा है संद्र की मसीन काफि काफि शांदार है और यह काफि अच्छा इस पर कर रहे है इसकी खास बाते भी आपने बताई इस इसको किसान भाई घर बैटे मंगवा सकते हैं जो स्क्रिंग पर हमारे नंबर दिये गए हैं इन नंबरों पर हमें कॉल कर सकते हैं सुबह नौ बैसे शाम को पाच बे तक इस वीडियो का हमें स्क्रिंशॉट लेके बेजें अगर हम कभी कॉल ना उट है तो हमें वाट्सअप कर इस से इस अच्छी और सबसे बहुत भी स्प्रेयर मशीन को अपने घर पर मगवाएं जी यह सब इसका उप्योग करें और अपनी जो उप्योगिता है उसको बढ़ाएं और अच्छा उत्पादल पाएं किसान भाई आपने अंतिम तक इस वीडियो को देखा आपने